जनसुराज पदयात्रा के 50वें दिन पूर्वी चंपारण के इंग्लिश पंचायत में एक आम सभा के दौरान प्रशांत किशोर ने सीएम nitish kumar और rjd अध्यक्ष lalu prasad yadav पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि लालू जी ने सामाजिक न्याय के नाम पर समाज को आवाज़ तो दी, लेकिन उन्हें शिक्षा नहीं दी। साथ ही प्रशांत किशोर ने आरोप लगाया कि समाज को जो भूमि सुधार करके लोगों को जमीन का मालिकाना हक दिया जाना चाहिए था, वह भी धरातल पर नहीं उतारा गया। जिस समाज को लालू जी ने आवाज़ दी, वह उनके समर्थन में नारे तो लगा सकते हैं, लेकिन उनकी बराबरी में कभी बैठ नहीं सकते।
लेकिन लालू जी की अज्ञानता कह लीजिए या उनकी चालाकी कह लीजिए, जिस समाज को उन्होंने आवाज दी उसको उन्होंने शिक्षा नहीं दी, उसको उन्होंने जमीन भूमि सुधार लागू करके भूमि नहीं दिया, और उस समाज के पास तो पूंजी कभी था ही नहीं, तो वो जो लोग पिछड़े वंचित रह गए वो आज तक वैसे ही रह गए। वो लालू जी के समर्थन में आवाज लगा सकते हैं, लेकिन लालू जी के बराबरी में उनके बच्चे कभी बैठ नहीं सकते हैं। फिर इस राज्य ने nitish kumar पर दाव लगाया। nitish kumar भी 5-7 साल तक उन्होंने काम भी करके दिखाया, इसमें भी कोई मानने में दिक्कत नहीं है। 2005 के बाद इस राज्य में कुछ सुधार होता दिखा, लेकिन 2014 में लोकसभा के चुनाव में nitish kumar चुनाव हारने के बाद उन्होंने भी इस बिहार को ये मान लिया कि भैया यहाँ विकास से कुछ होने वाला नहीं है, समीकरण बनाकर किसी तरह पद पर बने रहना ही उपाय है। फिर हम लोगों ने मोदी जी का भी दौर देखा। अभी एक सज्जन जो आपने पहले बताया कि आपके लिए मोदी जी के मन में बहुत, मोदी जी के लिए बहुत आपके मन में सम्मान है, होना चाहिए, कोई दिक्कत नहीं है। मोदी जी के भी दौर को हम लोगों ने देखा। 14 में लोकसभा में मोदी जी भाजपा जीतने के बाद 15 में उन्होंने पूरी ताकत से बिहार में चुनाव लड़ा, लेकिन बिहार की जनता ने जब 15 में भाजपा को हरा दिया तो भाजपा ने भी बिहार को नीतीश और लालू के हवाले छोड़ दिया। उसका प्रमाण ये है कि 2020 में जब आपने बिहार की जनता ने भाजपा को सबसे बड़ा दल बना दिया था, 75 एमएलए दिया था, nitish kumar मुख्यमंत्री नहीं बन रहे थे, तो भाजपा को किसने मोदी जी को रोका था कि आप मुख्यमंत्री बन जाते, बनवाते अपने दल का, बिहार को सुधारने का जिम्मा लेते। लेकिन भय इतना है यहाँ के सामाजिक समीकरण का कि मोदी जी और भाजपा ने भी बिहार को छोड़ दिया कि भैया नीतीश जी आप ही बनिए, इसलिए छोड़ दिया कि कहीं 25-30 एमपी जो जीत कर जा रहा है दिल्ली, उसमें कहीं कोई खतरा ना हो जाए। तो जिस बिहार को बड़े बड़े नेताओं ने और दलों ने छोड़ दिया, न सुधर पाने वाला राज्य मानकर छोड़ दिया है। उसको सुधारने का एक ही तरीका है, बिहार की जनता जगकर अगर मिलकर प्रयास करेगी तभी सुधार आ जा सकता है। एक प्रशांत किशोर आ जाए कि 100 प्रशांत किशोर, उससे बिहार सुधरने वाला नहीं है।